नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं बैगन और मटर की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो बैगन ले लिया है। अगर मैं वेट की बात करूँ तो ये आधा किलो है। तो इसको मैं यहाँ पर कट कर लेता हूँ। तो इस तरह मैंने बैगन को कट कर लिया है। ये देखिए, एकदम लंबे लंबे टुकड़े में कट कर लिया है। तो जो सॉफ्ट वाले होंगे बीज वाले वो हम रख लेंगे और जो बीज हार्ड होंगे उसको कट करके बाहर कर लेंगे। और इसको डंठल भी मैंने निकाला नहीं हूँ, डंठल रहने देंगे, बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। उसके बाद मैंने यहाँ पर मटर को बॉईल करने के लिए पानी रख दिया है। जब पानी अच्छे से गर्म हो जाए तब हम यहाँ पर एक कटोरी मटर डाल देंगे हरी वाली, और इसी के साथ मैं यहाँ पर नमक ऐड कर दूंगा ताकि मटर बढ़िया तरह से पक जाए। थोड़ा सा मिक्स कर देंगे और पाँच मिनट के बाद हमारी यहाँ पर मटर अच्छे से पक जाएगी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमारी मटर बढ़िया तरह से पक के रेडी हो गई है। ये देखिए दोस्तों, पक गई है। तो इसको हम रखेंगे साइड में और अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्टेप में। तो नेक्स्ट स्टेप पे मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले लिया है। इस कढ़ाई में मैं यहाँ पर तीन छोटे चम्मच से सरसों का तेल ऐड करूँगा। इसके बाद हम यहाँ पर बैगन ऐड करेंगे कट किए हुए। तो पहले मैं बैगन को सॉफ्ट करूँगा, क्योंकि हम जब पहले बैगन सॉफ्ट कर लेंगे ना तो बढ़िया से हमारी सब्जी स्वादिष्ट बनेगी। तो ऐसे ही हमें चम्मच से चला चला कर मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे हमें तीन मिनट के लिए ढक देंगे। इधर हमारा बैगन पकता रहेगा और दूसरी तरफ मैं आपको बताऊंगा कि इस सब्जी में सूखे मसाले क्या-क्या पड़ने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बर्तन ले लिया है, इसमें हम यहाँ पर आधा चम्मच ऐड करेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इसी के साथ मैं यहाँ पर आधा चम्मच गरम मसाला ऐड करूँगा। इसी के साथ मैं यहाँ पर एक चम्मच भर के धनिया पाउडर ऐड कर दूँगा। इसी के साथ मैं यहाँ पर आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दूँगा। इन मसालों में थोड़ा सा पानी ऐड करके एक बढ़िया तरह से घोल तैयार कर लेंगे। जब हम ऐसे मसाले को तैयार करते हैं ना तो बहुत ही बढ़िया सब्जी बनती है दोस्तों। तो इसको हम रखते हैं साइड में और अब आ जाते हैं बैगन की तरफ। तो तीन मिनट के बाद मैं कैफ को निकाल देता हूँ। ये तो ये देखिए दोस्तों, हमारे बैगन बढ़िया तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। तो इसको हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों इसी कढ़ाई में मैं यहाँ पर बनाऊंगा इस सब्जी को, मतलब बैगन और मटर की सब्जी। तो इस कढ़ाई में मैं यहाँ पर तीन चम्मच सरसों का तेल ऐड कर दिया हूँ, छोटे चम्मच से आधा चम्मच जीरा ऐड कर दूंगा। जीरा यहाँ पर एकदम चटकने लगा है। उसके बाद मैं यहाँ पर तेज पत्ता ऐड कर दूंगा। इसी के साथ मैं यहाँ पर दो लहसुन की कलियाँ को उनको बढ़िया से चॉप करके ऐड किया हूँ। थोड़ा सा इनको हम चला देंगे ताकि जीरा और लहसुन अच्छे से पक जाए। इसके बाद मैं यहाँ पर ऐड करने वाला हूँ हींग। एक पिंच यहाँ पर हींग करेंगे, मतलब एक चौथाई भाग ऐड करेंगे। थोड़ा सा मिक्स कर देंगे ताकि बढ़िया तरह से ये जो उसका हींग है वो अच्छे से पक जाए। इसके बाद मैं यहाँ पर आधा चम्मच डाल दूंगा लहसुन अदरक का पेस्ट। इसे बहुत ही बढ़िया इस सब्जी में स्ट्रॉन्ग सा फ्लेवर आ जाएगा। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर एक प्याज चॉप करके ऐड करेंगे, मतलब बारीक प्याज को कट करके यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ। बढ़िया तरह से चम्मच से चला चला कर इसे भी हमें सॉफ्ट करना है दोस्तों। तो दो से तीन मिनट लग जाएगा सॉफ्ट होने में प्याज को। तो जब ये अच्छे से प्याज सॉफ्ट हो जाए उसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे मसाले। तो जो मसाले मैंने पानी से घोल करके रखा था वो बढ़िया तरह से मसाले एकदम से फूल गए हैं, मतलब अच्छे से। तो ऐड कर देंगे। जो बर्तन में मसाला लगा है वो थोड़ा सा पानी ऐड करके यहाँ पर हम ऐड कर देंगे। ये देखिए बहुत ही बढ़िया तरह से हमारा यहाँ पर मसाला ऐड हो गया है। और थोड़ा सा कलर के लिए, मतलब एकदम चटाकादार दिखने के लिए मैं यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर रहा हूँ, वन फोर टी स्पून। बढ़िया तरह से इन मसालों को हम अच्छे से पका लेंगे। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि इतना हमें मसाले को पकाना है। एकदम देखिए इतना गाढ़ा मसाला होना चाहिए। इसके बाद मैं यहाँ पर तीन टमाटर का पेस्ट ऐड कर रहा हूँ ग्रेवी के लिए। टमाटर का पेस्ट ऐड करने के बाद इन सभी को बढ़िया तरह से मिक्स करेंगे। तो जब ये अच्छा तरह से मिक्स हो जाए ना, तो इन मसालों को पकाने के लिए मैं यहाँ पर तीन मिनट के लिए ढक दूंगा। तो तीन मिनट के बीच में हमें यहाँ पर चेक भी करना है ताकि मसाले जले नहीं, इसलिए बीच में चेक कर लीजिएगा। तो तीन मिनट के बाद को मैं कैप को निकालता हूँ। तो ये देखिए मसाले बढ़िया तरह से पक गए हैं, ऑयल भी ऊपर आ गया है, तो मतलब ये थोड़ा अच्छा से पक गया है पूरा मसाला। तो मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ पर ऐड करने वाले हैं हरी मटर, जो बॉईल करके मैं रखा था साइड में, ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद मटर को और मसालों को बढ़िया तरह से भूंजेंगे। भूंजेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया सुगंध आएगी दोस्तों। तो यहाँ पर हमारे मटर और मसाले बढ़िया तरह से भूंज के तैयार हो गए हैं। अब हम यहाँ पर डाल देंगे बैगन जो सॉफ्ट किए थे इनको, इसको भी हम अच्छे से भूंजेंगे लगभग दो मिनट दो मिनट तक। तो पहले मैं यहाँ पर नमक ऐड कर दूंगा, आप स्वाद अनुसार नमक ऐड कीजिएगा। मैं यहाँ पर एक चम्मच नमक ऐड किया हूँ।
अब इनको बढ़िया तरह से मिक्स करना है, मतलब मसालों के साथ भूनना है। तो दो मिनट तक आप ऐसे भूंजिए और फिर उसके बाद हम ग्रेवी के लिए यहाँ पर हम एक गिलास पानी ऐड कर देंगे। तो ये देखिए, एक गिलास मैं यहाँ पर पानी ऐड कर रहा हूँ। आपको जितना ग्रेवी चाहिए उतना ही आप पानी यहाँ पर ऐड कीजिए। इनको बढ़िया तरह से मिक्स कर लेंगे दोस्तों। मिक्स करने के बाद अब हमें 10 मिनट के लिए इस sabji को पकाना है दोस्तों। तो ढक देंगे, ढक कर 10 मिनट पकाना है। तो 10 मिनट के बाद मैं आपको दिखाता हूँ इस sabji को। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया यहाँ पर एकदम मस्त यहाँ पर sabji बनके रेडी हुई है। फ्रेशनेस के लिए यहाँ पर हरी हरी धनिया की पत्तियाँ भी ऐड कर सकते हैं आप। तो यहाँ पर ठंडा होने के बाद हमारी sabji कुछ इस तरह दिख रही है। तो दोस्तों देखा ना बैगन और मटर की sabji का वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगे ना तो वीडियो को लाइक करके ही जाना और इस चैनल को Subscribe करना, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो लाता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, बाय।